मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने श्रमिकों और किसानों का मान बढ़ाने के लिए एक मई को प्रदेश की जनता से बोरे बासी खाने की अपील की है। स्वादिष्ट और पोषक तत्वों से भरपूर है बोरे बासी। बोरे बासी हमारे स्वास्थ्य के लिए जहां बेहतर है, वहीं ये chattisgarh के व्यंजनों की भी पहचान है।
सभी प्रदेशवासियों को नमस्कार, जय जोहार। पूरी दुनिया के मेहनत कश लोगों के लिए एक मई की तारीख बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस दिन को दुनिया भर में मेहनत के उत्सव के रूप में मनाया जाता है। हमारा प्रदेश किसानों, आदिवासियों, मजदूरों का प्रदेश है, इसलिए एक मई की तारीख हमारे लिए और भी खास हो जाती है। हमारे खेत, हमारे जंगल, हमारे खदान, हमारे कारखाने chattisgarh की ताकत है। इन सभी जगहों पर अपना पसीना बहाने वाले लोगों ने ही हमारे प्रदेश को अपने कंधों पर संभाल रखा है। एक मई को हर साल हम इन्हीं मेहनत कश लोगों के प्रति अपना आभार व्यक्त करने के लिए मजदूर दिवस मनाते हैं। पिछले साल हम लोगों ने एक मई को बोरेबासी तिहार मनाया था। chattisgarh की संस्कृति में बोरेबासी का बड़ा महत्व है। किसानों और श्रमिकों के साथ साथ आम छत्तीसगढ़िया लोगों का भी यह बड़ा ही प्रिय आहार है। अपने पौष्टिक गुणों और स्वाद के कारण यह आहार हमारी लोक संस्कृति में इस तरह रच बस गया है कि यह हमारे गीतों में और लोक कथाओं में भी शामिल हो गया है। गर्मी के दिनों में बोरेबासी शरीर को ठंडा रखता है, पाचन शक्ति बढ़ाता है, त्वचा की कोमलता और वजन संतुलित करने में भी यह रामबाण है। बोरेबासी में सारे पोषक तत्व मौजूद होते हैं। इस बार भी एक मई को हम लोगों ने बोरेबासी तिहार मनाने का निर्णय लिया है। आप सभी को याद होगा कि पिछले साल जब हमने यह त्यौहार मनाया था तो पूरी दुनिया के छत्तीसगढ़िया लोग बहुत उत्साह के साथ इसमें शामिल हुए थे। मैं अपील करता हूं, इस बार भी एक मई को बोरेबासी तिहार में उसी उत्साह और जोश खरोश के साथ शामिल हों और बोरेबासी के साथ अपनी तस्वीर सोशल मीडिया में ज़रूर पोस्ट करें। बोरेबासी के साथ ही दही, गोंदली, अथान, चटनी, पापड़, बिजौरी, बरी, भाजी जैसी चीज़ों को खाने का रिवाज है। मैं यह जानने को उत्सुक रहूँगा आपकी बटकी और थाली में कौन कौन सी चीज़ें सस्ती है। एक मई को जमकर बोरेबासी खाएं और अपनी संस्कृति के गौरव का उत्सव मनाएं। मेहनत के उत्सव में पूरा chattisgarh भागीदार बने। आप सभी को श्रम दिवस और बोरेबासी तिहार के अभी से बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद।